नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका। आज की क्लास में हम बात करेंगे भारत में जो नई नियुक्तियां हुई हैं उन सभी नई नियुक्तियों के बारे में हम इस क्लास में समझेंगे कि जो भी नियुक्ति हो रही है, मतलब कि आप मानकर चलिएगा 2022 जनवरी से लेकर हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं दिसंबर के महीने तक, दिसंबर माह तक जो भी नई नियुक्तियां हुई हैं वो सभी आज की क्लास में हम देखेंगे। और आप सबका स्वागत है। वीडियो को लाइक जरूर करें अगर पसंद आए तो। आज की क्लास में हम लगभग साठ के आसपास नियुक्तियां नई देखने वाले हैं। ये हमारा सेकंड पार्ट होगा। और पहला जो क्वेश्चन है हमारा, देखेंगे क्वेश्चन क्या है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी कि सीआरपीएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो यहाँ पे इसका सही आंसर है सुजॉय लाल थाउसेन, ये अभी बनाए गए हैं। आपको मैं यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगा, एडिशनल इन्फॉर्मेशन। ये जो आपका सीआरपीएफ होता है, सीआरपीएफ दरअसल इसका जो निर्माण किया गया 27 जुलाई को इसका निर्माण किया गया, साल था 1939, यानी कि अंग्रेजों के समय इसका निर्माण किया गया। और इसे तब क्या कहा जाता था? तब इसे कहा जाता था बेटा क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस। और फिर इसका नाम जब भारत आज़ाद हो गया तो आज़ादी के बाद इसका नाम रखा गया 28 दिसंबर साल था उन्नीस सौ उनचास को इसका नाम रखा गया सीआरपीएफ। तो अगर चीज़ों को याद रखें तो अच्छा है कि 28 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को सीआरपीएफ के नाम या नया नाम रखा गया और वर्तमान में इसके जो महानिदेशक हैं उनका नाम है सुजय लाल थाउसेन। चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर, यानी कि क्वेश्चन नंबर दो पर। क्वेश्चन नंबर दो क्या है? भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद, जिसे हम क्या कहते हैं, आईसीएमआर कहते हैं। और ये हमारे देश में क्या करता है, आयुर्विज्ञान से संबंधित अनुसंधान के बारे में है और ये आपका मेडिसिन के लिए रिसर्च करता है। और यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, महानिदेशक कौन बनाए गए हैं, इसके नए जो महानिदेशक हैं वो आपको यहाँ पे बताना है। सही आंसर है राजीव बहल। राजीव बहल जी यहाँ पे हैं। आईसीएमआर का फुल फॉर्म देखेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है Indian Council of Medical Research, इसका फुल फॉर्म होता है। हेडक्वार्टर इसका कहाँ पे है? हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में या नई दिल्ली में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के नए सचिव कौन बनाए गए हैं? नए सचिव की बात करें यानी कि पंद्रहवीं राष्ट्रपति जो हमारे देश की द्रौपदी मुर्मू जी 2022 में बनी है और इनके जो नए सचिव बनाए गए हैं आपका नाम है राजेश वर्मा। क्या नाम है? राजेश वर्मा यहाँ पे बनाए गए हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। और यहाँ पे आप फोटो देख सकते हैं, देखेंगे यहाँ पे राजेश वर्मा जी का फोटो है और यहाँ पे भारत के राष्ट्रपति जी का भी फोटो है, द्रौपदी मुर्मू जी का भी फोटो है। आर्टिकल बावन याद रखेंगे, राष्ट्रपति से संबंधित है, पांच साल का कार्यकाल होता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार पे। क्वेश्चन नंबर चार क्या है? राष्ट्रीय सुशासन केंद्र एनसीजीजी के नए महानिदेशक किसको बनाया गया है? यहाँ पे आपको बताना है, नए महानिदेशक एनसीजीजी के बनाए गए हैं और आपका नाम है भरत लाल। क्या नाम है? भरत लाल। यहाँ पे आप फोटो देख सकते हैं। चलते हैं यहाँ पे अपने अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर पांच देखते हैं।
ऑल इंडिया रेडियो एआईआर के समाचार सेवा प्रभाग, देखो एआईआर में बहुत सारे डिपार्टमेंट है, उसमें समाचार सेवा प्रभाग की नई महानिदेशक कौन बनाई गई है? यहाँ पे नई जो है अभी वर्तमान में अगर एआईआर की बात करें तो दो सौ बासठ स्टेशन है जहां से आपका रेडियो संचालित होता है और इसकी जो नई बनाई गई है उनका नाम है वसुधा गुप्ता। क्या नाम है? वसुधा गुप्ता। आपको यहाँ पे एक बात और बता दूं, प्रसार भारती से संबंधित, चूंकि इसी के साथ चलता है प्रसार भारती, इन सबको चलाने का काम करता है प्रसार भारती। अगर हम यहाँ पे बात करें बेटा दूरदर्शन की, आपने लोगों ने रामायण वगैरह देखी होगी, तो ये जो दूरदर्शन होता है इसकी शुरुआत हुई थी 15 सितंबर को, साल था 1959 को, और दिल्ली में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। और अगर हम केवल बात करें रेडियो की, तो भारत में रेडियो का जो संचालन शुरू होता है ऑफिशियली 1936 में दिल्ली से इसकी शुरुआत ऑफिशियली मैं आपको बता रहा हूं होती है। और अगर हम प्रसार भारती की बात करें बेटा, तो प्रसार भारती की स्थापना होती है 23 तारीख नवंबर का महीना है, साल रहता है 1997, देखो याद रखोगे उन्नीस सौ सत्तानवे। और प्रसार भारती में बहुत तरह के सदस्य होते हैं, जैसे आपने सुना होगा कि इसके चेयरमैन होते हैं, इसके सीईओ होते हैं, अलग-अलग तरह के इसमें अलग-अलग लोग सदस्य होते हैं। तो चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर अपने छह में। क्वेश्चन नंबर छह क्या है? भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? देखो अभी वर्तमान में आपके कौन से चल रहे हैं? पचासवें न्यायाधीश चल रहे हैं। पचासवें न्यायाधीश कौन है? वो है डी वाई चंद्रचूड़ जी। लेकिन आपसे यहाँ पे फोर्टी नाइन्थ नंबर का पूछा गया है, तो फोर्टी नाइन्थ नंबर के मुख्य न्यायाधीश आपके कौन थे? यू यू ललित, यानी कि उदय उमेश ललित जी थे। अगला क्वेश्चन है, भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त यानी कि सीवीसी एक बनाया गया था 1964 में, आप पढ़ेंगे संथानम समिति एक आई थी। संथानम समिति की सिफारिश पर केंद्रीय सतर्कता आयोग का गठन किया गया था। वर्तमान में क्या है, इसके जो केंद्रीय सतर्कता आयुक्त किसको बनाया गया है, ये आपका क्वेश्चन है। और आपको बताना है केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के अध्यक्ष कौन है, तो याद रखेंगे इस समय सुरेश एन पटेल जी इसके आयुक्त नियुक्त हुए हैं। और अगर हम आगे इसमें थोड़ा सा ध्यान रखें तो प्रवीण कुमार श्रीवास्तव का भी नाम आता है, वो भी ध्यान में रखना है। फोटो आपके सामने है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं, प्रधानमंत्री कार्यालय पीएमओ की नई निदेशक कौन बनाई गई है? पीएमओ की यानी कि प्रधानमंत्री कार्यालय की नई जो बनाई गई है निदेशक, आपका नाम है श्वेता सिंह। क्या नाम है? श्वेता सिंह। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट नाम आपको मिल जाता है। पीएमओ की जो प्रधानमंत्री का कार्यालय है, इसकी जो शुरुआत होती है वो होती है लाल बहादुर शास्त्री के समय पे। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, प्रेस सूचना ब्यूरो जिसे पीआईबी कहते हैं, भारत सरकार की सभी नोटिफिकेशन जारी करता है, जो भी भारत सरकार पूरे दिन में काम करती है वो सभी अपने साइट पे क्या करता है, अपडेट करता है। और अगर हम बात करें पीआईबी की शुरुआत कब से हुई थी, तो बेटा पीआईबी की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ उन्नीस में। और अगर हम इसके नए प्रधान महानिदेशक की बात करें तो नए प्रधान महानिदेशक है सत्येंद्र प्रकाश जी। क्या है? सत्येंद्र प्रकाश जी। और जो बच्चे आईएएस वगैरह की तैयारी करते हैं वो इस साइट को जरूर रेगुलर पर विजिट करते हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीएआर के नए महानिदेशक कौन बने हैं? आईसीएआर के यानी कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के नए महानिदेशक किसको बनाया गया है? अगर हम बात करें आईसीएआर की बेटा तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनतीस में और इसके जो महानिदेशक बनाए गए हैं उनका नाम है हिमांशु पाठक। कौन है? देखेंगे हिमांशु पाठक जी इसके आईसीएआर के Indian Council of Agriculture Research के महानिदेशक बनाए गए हिमांशु पाठक जी। क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान एनआईआई मतलब नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी, जो आपके शरीर में प्रतिरक्षा तंत्र को बढ़ाता है उसे कहते हैं इम्यूनोलॉजी। इसके नए महानिदेशक किसको बनाया गया है? और इसके नए महानिदेशक है देवाशीष मोहंती। कौन है? देवाशीष मोहंती। चलते हैं हम अपने क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर तेरह, भारत व्यापार संवर्धन संगठन यानी कि आईटीपीओ के नए अध्यक्ष और प्रबंधन निदेशक किसे बनाया गया है? प्रबंधक निदेशक किसे बनाया गया है? किसको बनाया गया है बेटा? प्रदीप सिंह खरोला को बनाया गया है। चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की नई निदेशक कौन बनाई गई है? राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन एनडीएमए जो दो हज़ार पाँच में जब आया था तो इसको बनाया गया और पूछा जा रहा है नई निदेशक किसको बनाया गया है? नई निदेशक कौन है? मृणालिनी श्रीवास्तव जी को बनाया गया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगला है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआई यानी कि कॉम्पिटिटिव कमीशन ऑफ इंडिया की अध्यक्ष कौन बनाई गई हैं? कौन बनाई गई हैं? आप लोगों के पास ऑप्शन है नीलिमा मोटापार्टी, चारुदत्ता, आराधना चौहारी और संगीता वर्मा। तो यहाँ पे देखो ये कार्यवाहक शब्द आपके साथ लगा हुआ है, थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दे लेंगे तो सही आंसर हो जाएगा संगीता वर्मा। और इसके बारे में बात करें तो दो हज़ार तीन में स्थापना हुई थी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी के नए महानिरीक्षक ओपीएस कौन बनाए गए हैं? ओपीएस कौन बनाए गए नए निदेशक? उनका नाम है प्रवीण छाबड़ा। क्या नाम है? प्रदीप छाबड़ा। मेजर जनरल प्रदीप छाबड़ा आपका पूरा नाम है। एनएसजी की अगर हम बात करें तो बेटा ये 16 अक्टूबर को बनाया गया था उन्नीस सौ चौरासी में और इसको बनाने का रीजन था ब्लू स्टार, एक ऑपरेशन चलाया गया था ब्लू स्टार, उस समय इसका गठन किया गया था। चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई के नए एथिक्स ऑफिसर और लोकपाल कौन बनाए गए? बीसीसीआई लोकपाल का मतलब क्या है? उसमें जो भ्रष्टाचार है उसको देखने के लिए इनकी नियुक्ति, और है कौन? विनीत सरन जी को यहाँ पे बनाया गया है। बीसीसीआई की अगर बात करें बेटा तो ये जो है अंग्रेजों के समय ये भी बनाया गया था।
अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ए I F F के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? आपका नाम है कल्याण जी चौबे। क्या नाम है? कल्याण चौबे। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। नीति आयोग के नए सीईओ 2015 में जब मोदी जी ने कहा था तब फिर इसका गठन हुआ, नीति आयोग योजना आयोग के स्थान पर इसको किया गया। और इसके जो अध्यक्ष हैं अभी जो मतलब सीईओ बनाए गए हैं उनका नाम है परमेश्वरन अय्यर। और पहले जो थे उनका क्या नाम था? उनका नाम था अभिकांत दास। ठीक है, और इसके अगर कभी भी पूछा जाए नीति आयोग के अध्यक्ष तो प्रधानमंत्री होते हैं। ठीक है, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे इस चीज को। और चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, सशस्त्र सीमा बल एसएसबी के नए महानिदेशक कौन बनाए गए हैं? एसएसबी के नए महानिदेशक किसको बनाया गया है? एसएसबी आपने एग्जाम भी इसका आपने कई बार दिया होगा तो आपको पता होगा। एसएसबी के नए महानिदेशक बनाए गए हैं संजय अरोड़ा जी। किसकी जगह पे आए हैं? राजेश चंद्र की जगह इन्होंने ली। किसकी जगह ली है? राजेश चंद्र पहले थे, उनकी जगह पर इनको रखा गया है। अगर हम बात करें सीमा सुरक्षा बल की, 2007 में इसका गठन होता है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, भारतीय वायुसेना के नए महानिदेशक कौन बनाए गए? भारतीय वायुसेना के महानिदेशक, इसमें आपके जो है निरीक्षण और सुरक्षा वाले हैं। ये कौन से हैं? ये आपके जो है निरीक्षण और साथ ही साथ सुरक्षा वाले जो निदेशक हैं वो बनाए गए हैं संजीव कपूर जी को। किसको बनाया गया है? संजीव कपूर का। अगला क्वेश्चन है केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड। अगला जो क्वेश्चन हमारा, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? अगर सीबीडीटी की बात करें बेटा तो 1964 में बनाया गया था। किसके अधीन है? वित्त मंत्रालय में राजस्व विभाग के अधीन है। किसके अधीन है? राजस्व विभाग के अधीन ये होता है। और अभी इसके जो अध्यक्ष बनाए गए हैं उनका नाम है नितिन गुप्ता। सीबीडीटी का मतलब होता है central board of direct tax. Question number 23 ISRO से संबंधित है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। अगर हम इसरो की बात करें पहले बेसिक, तो ये आपका इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में मिल जाता है। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में इसका गठन किया गया। इसके जनक की अगर हम बात करें इसरो में तो आपको एक नाम जरूर याद होगा, सारा भाई, विक्रम सारा भाई, ये इसके जनक हैं। और ये आ, मतलब जो है अंतरिक्ष सरकार के अधीन ये काम करता है, मतलब जो इंटरनेशनल मिशन होते हैं भारत सरकार के उसके अधीन है। और आ, जब अंतरिक्ष विभाग बनाया गया, कभी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि अंतरिक्ष विभाग कब बनाया गया, तो याद रखेंगे बेटा 1972 में अंतरिक्ष विभाग का गठन किया गया, यानी कि इसरो पहले बनाया गया और इसरो को फिर आगे अंतरिक्ष विभाग के अधीन कर दिया गया। और यहाँ पे पूछा जा रहा है इसरो के नए अध्यक्ष किसे बनाया गया है, तो एस सोमनाथ जी को बनाया गया। किसको बनाया गया है? एस सोमनाथ जी को बनाया गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। Question number 24, SAIL steel authority of India से रिलेटेड क्वेश्चन है।
क्वेश्चन क्या है? Steel authority of India limited SAIL की पहली महिला अध्यक्ष किसे बनाया गया है? किसको बनाया गया है? सोमा मोंडल जी को बनाया गया है। अगर हम सेल की बेटा बात करें तो 1954 में, यानी कि जो है आपके जवाहरलाल नेहरू जी के समय, जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री थे, उस समय इसका गठन किया गया और अभी ये महारत्न कंपनी में शामिल है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 25, राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के नए महानिदेशक कौन बनाए गए हैं? राष्ट्रीय जांच एजेंसी के नए क्या बनाए गए? महानिदेशक किसको बनाया गया है? एनआईए की स्थापना कब हुई थी बेटा? एनआईए की स्थापना हुई थी 2008 में और इसके जो अभी महानिदेशक बनाए गए हैं आपका नाम है दिनकर गुप्ता जी। क्या नाम है? दिनकर गुप्ता जी। क्वेश्चन नंबर 26 पे आते हैं। नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो बीसीएएस के नए महानिदेशक कौन बनाए गए हैं? बीएसए के नए महानिदेशक कौन बनाए गए हैं? जुल्फिकार हसन जी को यहां पे बनाया गया है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र एनआईसी के नए महानिदेशक कौन बनाए गए हैं? कौन सा है? एनआईसी के नए महानिदेशक कौन बनाए गए हैं? राजेश गेरा जी को बनाया गया है। अगर एनआईसी की बात करें 1976 में गठन हुआ था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। भारतीय थल सेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? भारतीय थल सेना, भारतीय थल सेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? मनोज पांडे जी को बनाया गया है। चलते अगले क्वेश्चन पर। भारतीय थल सेना के नए उपाध्यक्ष किसे बनाया गया? भारतीय थल सेना के नए उपाध्यक्ष बागावल्ली सोमेश्वर राजू जी को बनाया गया है। तो ये हमारा था क्वेश्चन नंबर 29 और फोटो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 30 पे। क्वेश्चन नंबर 30 क्या कहता है? भारत के नए नौसेना प्रमुख, मतलब पानी वाली जो सेना होती है उसके प्रमुख किसको बनाया गया? नौसेना प्रमुख किसको बनाया गया है? आर हरि कुमार को। किसको बनाया गया है? आर हरि कुमार को। और यहाँ पे फोटो आप देख सकते हैं। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 31, भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने? भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार किसको बनाया गया है? इकोनॉमिक वाला है और आंसर है वी अनंत नागेश्वरन। फोटो यहाँ पे आप देख सकते हैं नागेश्वरन जी की। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। राज्यसभा के नए महासचिव कौन बनाए गए हैं? सेक्रेटरी जनरल किसको बनाया गया है? आंसर है कौन सा? पी पी के रायचार्लू। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के निजी सचिव जो नए बनाए गए हैं वो कौन है? नए निजी सचिव किसको बनाया गया है? विवेक कुमार जी को बनाया गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, देखेंगे यहाँ पे मोदी जी भी हैं। भारतीय शेयर बाजार बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष कौन बने? बीएसई के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो वो बनाए गए हैं एस एस मुंद्रा जी को बनाया गया है। किसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन है? बीएसई के बारे में क्वेश्चन है। बीएसई क्या है? मतलब ये पूरे अपने एशिया का पहला जो है शेयर मार्केट था। पहला शेयर मार्केट मतलब स्टॉक एक्सचेंज आप कह सकते हो। इससे पहले कोई स्टॉक मार्केट नहीं था। एशिया में सबसे पहले बनाया गया था बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। और अभी इसके जो अध्यक्ष बने हैं कौन है? एस एस मुंद्रा जी को बनाया गया। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या है भाई? क्वेश्चन नंबर 35, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग। अनुसूचित जाति आयोग संवैधानिक संस्था है, 339 बी में इसको उल्लेख आपको मिल जाएगा अगर आप वहां पे पढ़ेंगे तो। और यहाँ पे क्या है, इसके नए अध्यक्ष किसको बनाया गया है? नए अध्यक्ष किसको बनाया गया है? एनसीएससी के अध्यक्ष हैं विजय सांपला, विजय सांपला। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी के नए महानिदेशक। एनएसजी के नए, एनएसजी की अगर हम बात करें तो 22 अगस्त को इसका निर्माण किया गया था, साल था 1986। और इसके जो अभी महानिदेशक हैं एम ए गणपति जी को बनाया गया। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है? संघ लोक सेवा आयोग। अगर आयोग की बात करें तो आर्टिकल नंबर, एक मिनट आपका जो है आर्टिकल कौन सा हो जाएगा? आर्टिकल हो जाएगा 315। आर्टिकल नंबर 315 में आपको ये देखने के लिए मिल जाएगा। और इसके अध्यक्ष कौन बनाए गए? हेडक्वार्टर अगर बात करें तो ये आपका आईएएस वगैरह का पेपर कराता है और ये नई दिल्ली में स्थापित है। और इसके जो अध्यक्ष हैं वो है डॉक्टर मनोज सोनी जी। चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या है? भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक कौन बने? भारतीय भूवैज्ञानिक के नए सर्वेक्षण कौन बनाए गए? अगर इसकी हम बात करें भूवैज्ञानिक की तो 1851 में इसको स्थापित किया गया था। कहां स्थापित किया गया था? कोलकाता में इसको स्थापित किया गया था। कहां स्थापित किया गया था? कोलकाता में। और इसके जो अध्यक्ष बनाए गए हैं वो हैं डॉक्टर एस राजू। क्या नाम है? Doctor S Raju. फिर आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 39, सैन्य अभियान के नए महानिदेशक कौन बनाए गए हैं? डीजीएमओ कौन बने हैं? और वो है मनोज कुमार कटियार। कौन है? मनोज कुमार कटियार जी बनाए गए। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है नई नियुक्ति। भारतीय सेना के नए deputy chief of army staff कौन बने हैं? भारतीय सेना के नए deputy chief of army staff किसको बनाया गया है? वो है चन्नीरा बंसी पोनपा, पुनप्पा। चलते हैं भाई अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर देखते हैं 41, भारत के पहले राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक एनएमएससी कौन बने हैं? एनएमएससी किसको बनाया गया है? और इसके आपके सामने ऑप्शन है जी अशोक, उमेश रेवाड़कर और कमलेश गांधी। सही आंसर हो जाता है कमलेश गांधी जी यहाँ पे बनाए गए हैं। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, भारतीय तट रक्षक आईसीजी का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? आईसीजी के नए महानिदेशक किसको नियुक्त किया गया है? और वो है वीरेंद्र सिंह पठानिया। कौन है? वीरेंद्र सिंह पठानिया। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के फिर से अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी कि रॉ, रॉ के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? सामंत गोयल जी को बनाया गया। किसको बनाया गया है? सामंत गोयल। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 44 है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र वीएसएससी के नए निदेशक कौन बनाए गए हैं? और कौन बनाए गए हैं? ये बनाए गए हैं डॉक्टर यू कृष्णा नायर या डॉक्टर उन्नी कृष्णन नायर जी इसके अध्यक्ष निदेशक हैं, निदेशक, ठीक है। और ये आप यहाँ पे फोटो देख सकते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। Broadcast audience research council India यानी कि बार्क इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? बार्क के अध्यक्ष किसको बनाया गया है? बार्क के अध्यक्ष आपसे यहाँ पे पूछ रहा है और सही आंसर है शशि सिन्हा। बार्क के बारे में अगर हम बात करें 2010 से संबंधित। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग 1956 में आया था। यूजीसी जो कि विश्वविद्यालय वगैरह को गारंटी देता है, उनके, आ, उनको मदद करता है। और इसके जो नए अध्यक्ष हैं उनका नाम है एम जगदीश कुमार। क्या नाम है? एम जगदीश कुमार। चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। फिक्की के नए महानिदेशक कौन बने हैं? फिक्की के नए महानिदेशक किसको बनाया गया है? अरुण चावला जी को बनाया गया है। फोटो आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48, सीमा सुरक्षा बल के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ, बीएसएफ के नए महानिदेशक किसको बनाया गया है? पंकज कुमार सिंह को बनाया गया। अगला है भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई की नई अध्यक्ष कौन बनी है? मतलब यहाँ पे फीमेल है और उनका नाम है अलका उपाध्याय। क्या नाम है? अलका उपाध्याय। और इसमें अगर हम अध्यक्ष की बात करें यहाँ पे आईएसपीए, ये थोड़ा सा ध्यान रखना है वर्तमान। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। भारतीय अंतरिक्ष संघ आईएसपीए के पहले अध्यक्ष कौन बने हैं? आंतरिक भारतीय अंतरिक्ष संघ के पहले अध्यक्ष, अंतरिक्ष संघ के पहले अध्यक्ष कौन बने हैं? जयंत पाटिल जी को बनाया गया इंडियन स्पेस एसोसिएशन के। क्वेश्चन नंबर 51 पे हम लोग आ चुके हैं। भारतीय वायुसेना के नए प्रमुख कौन बने? भारतीय वायुसेना के प्रमुख कौन बनाए गए हैं? विवेक राम चौधरी जी को बनाया गया है वायुसेना के प्रमुख। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। रक्षा खुफिया एजेंसी के नए प्रमुख कौन बने हैं? रक्षा खुफिया एजेंसी के नए प्रमुख, रक्षा और खुफिया के नए प्रमुख बनाए गए हैं जी ए वी रेड्डी। कौन बनाए गए हैं? जी ए वी रेड्डी। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। Chief of staff committee COSC के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? सीओएससी के नए अध्यक्ष।
मनोज मुकुंद नरवणे जी को बनाया गया है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क board CBIC, central board of indirect tax and custom, इसके नए अध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया है? सीबीआईसी के नए अध्यक्ष किसको बनाया गया है? विवेक जौहरी जी को यहां पे बनाया गया है। नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड एनसीबी के महानिदेशक डीजी कौन बने हैं? नारकोटिक्स कंट्रोल के नए महानिदेशक किसको बनाया गया है? सत्यनारायण प्रधान जी को बनाया गया है। किसको? सत्यनारायण प्रधान जी को। राष्ट्रीय आपदा मोचन बल के नए महानिदेशक कौन बने हैं? राष्ट्रीय आपदा मोचन बल के नए महानिदेशक किसको बनाया गया? मोचन बल के हैं अतुल करवाल जी को। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? किसके भाई? सीआईएसएफ के नए कौन बने हैं? सील वर्धन सिंह। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन हमारा अगला क्या है? 58, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआरबी के नए निदेशक कौन बने हैं? एनसीआरबी के नए निदेशक किसको बनाया गया है? विवेक गोगिया जी को बनाया गया है। रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और सीईओ कौन बने हैं? चेयरमैन और सीईओ रेलवे बोर्ड के कौन बने हैं? रेलवे बोर्ड के आपको चेयरमैन बताना है और वो हैं अनिल कुमार जी। कौन है? अनिल कुमार। इसमें ऑप्शन आपका रेलवे बोर्ड में देखो यहाँ पे सलोनी मित्तल है, संजीव बंसल है, अजय त्यागी है, सचिन अरोड़ा है। तो यहाँ पे संजीव बंसल सही आपका यहाँ पे पहले थे, बट संजीव बंसल जी का यहाँ पे चेंज हो गया है, अभी यहाँ पे आ चुके हैं अनिल कुमार, ये सही आंसर है, ठीक है, अनिल कुमार लाहौरी। संजीव बंसल जी पहले थे, अभी इनकी जगह पे आ गए हैं अनिल कुमार जी। चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। राष्ट्रीय महिला आयोग की फिर से अध्यक्ष कौन बनी? देखो राष्ट्रीय महिला आयोग 1990 के अधिनियम के तहत उन्नीस सौ बानवे में बना था। पहली अध्यक्ष इसकी जयंती पटनायक। कौन थी? जयंती पटनायक। वर्तमान में कौन है? रेखा शर्मा जी हैं। वर्तमान में कौन है? रेखा शर्मा इसकी अध्यक्ष है। अगला क्वेश्चन क्या है? नेशनल कैडेट कोर यानी कि एनसीसी के नए महानिदेशक कौन बनाए गए हैं? गुरबीर पाल सिंह जी को बनाया गया है। अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर 62, वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष का क्या नाम है? वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष का नाम क्या है? ओम बिरला। पहले कौन थे? पहले थे गणेश वासुदेव मावलंकर। चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर।
देखेंगे यहाँ पे फोटो भी आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 63, बैड बैंक के नए अध्यक्ष या पहले अध्यक्ष कौन बने? देखो यहाँ पे बैड बैंक का मतलब क्या होता है, जो सामान बिक नहीं पाता, जो लोग अपना लोन नहीं जमा कर पाते, तो उनकी जो जब्ती होती है उसे बेचने के लिए ये यहाँ पे आपका बैड बैंक बनाया जाना है। और पदम कुमार माधवन जी यहाँ पे क्या हैं, नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, अगर हम बात करें ह्यूमन राइट कमीशन जो है, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, इसके अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? अरुण अरुण कुमार मिश्रा जी को बनाया गया है। अगला क्वेश्चन क्या है भाई हमारा, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के गवर्नर, ये जो है अधिनियम 1935 के तहत इसका गठन किया गया था और फिर नेशनलाइज कर दिया गया जब भारत आजाद हुआ था। तो अभी आरबीआई के नए गवर्नर कौन है? शक्तिदास शक्तिदास जी, इससे शक्तिकांत दास जी इसके जो है नए गवर्नर हैं। और अगला क्वेश्चन है, देश के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बने हैं? तो सुरेश एन पटेल जी आयुक्त बने हैं नए, ये नए वाली बात है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर 67 क्या है, राष्ट्रीय डोपिंग विरोधी संस्था एनएडीए के नए महानिदेशक कौन बने हैं? एनएडीए के नए महानिदेशक बनाए गए हैं सिद्धार्थ सिंह लोंगजाम को, सिद्धार्थ सिंह लोंगजाम को बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय विमानन पत्तन प्राधिकरण एएआई के नए अध्यक्ष, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इसके जो नए अध्यक्ष बनाए गए हैं वो कौन है? वो हैं संजीव कुमार। क्या नाम है? संजीव कुमार। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, विदेश मंत्रालय एमईए के नए प्रवक्ता कौन बने हैं? विदेश मंत्रालय एमईए के मतलब विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता कौन बने हैं? अरिदम बागची जी को बनाया गया है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, किसे सीमा सड़क संगठन बीआरओ का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया? देखो 70 नंबर तक क्वेश्चन आ गया, अगर आप अभी भी रुके हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में बताएं कि आपको कैसा लगा सेशन। हम इसे आगे भी कंटिन्यू रखेंगे, जब भी कोई नया अपडेट होगा तो हम उसको क्या करते रहेंगे, आपको यहाँ पे अपडेट करते रहेंगे। फिलहाल सीमा सड़क संगठन का नया महानिदेशक राजीव चौधरी जी को बनाया गया है। देश के नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसको बनाया गया है? गिरीश चंद्र मुर्मू जी को बनाया गया है। आर्टिकल इसका 148, मतलब ये संवैधानिक संस्था है। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 72, रेलवे सुरक्षा बल सेवा के महानिदेशक कौन बने हैं? देश में रेलवे सुरक्षा बल के जो महानिदेशक बने हैं उनका नाम है संजय चंद्र। क्या नाम है? संजय चंद्र। क्वेश्चन नंबर अगला 73 है, athletics found federation of India AFI के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? एएफआई के नए अध्यक्ष बने हैं आदिले सुमेरवाला जी। कौन बने हैं? आदिले सुमेरवाला। अगला क्वेश्चन है, भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त सीआईसी कौन बने हैं? सीआईसी के बारे में बात करें तो यशवर्धन सिन्हा जी को बनाया गया है भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त यशवर्धन कुमार सिन्हा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा। देखो हम 75 नहीं जो नियुक्तियां हुई हैं वो हम देख चुके हैं। नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के नए चेयरमैन कौन बनाए गए हैं? आप फोटो के माध्यम से ही पहचान सकते हैं कि ये कौन है। और चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, हम बहुत ही जल्द समाप्ति की तरफ बढ़ रहे हैं, बस थोड़े से और बचे कर लीजिएगा। भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन प्राधिकरण केंद्र के नए अध्यक्ष, इन स्पेस, इन स्पेस के नए अध्यक्ष किसको बनाया गया है? पवन गोयनका जी को बनाया गया है। इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर हमारा है 77, 2022 में भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? 2022 में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? अजीत डोभाल जी, आपको पता ही है, बताने की कोई जरूरत नहीं है, पाकिस्तान इनसे कितना कांपता है। भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन है? भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण के नए अध्यक्ष किसको बनाया गया है? डीपी बाघेला को बनाया गया है। कितने सारे क्वेश्चन कर लिए। क्वेश्चन नंबर 79 में आ गए। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह, नंद किशोर सिंह जो है आपके नए पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष। Why we Reddy अभी इसके पहले थे, तो चौदहवें तो काम खत्म हो गया। क्वेश्चन नंबर 80, वाह वेरी गुड। केंद्रीय अन्वेषण विभाग सीबीआई के महानिदेशक, सीबीआई के महानिदेशक कौन है? सुबोध कुमार जायसवाल। और इसके बाद आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन, भारत के पहले लोकपाल कौन नियुक्त हुए हैं? और आपको बताने की जरूरत नहीं है, पीसी घोष यानी कि पिनाकी चंद्र घोष जी हैं। मेरे दोस्त अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें और कोई भी दिक्कत है then आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कैसा लगा। और फिलहाल आज के लिए यहीं तक, टाटा बाय बाय, टेक केयर, और मिलते हैं कल आप लोगों से। तब तक के लिए खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।